Dear students, today we will study about the derivation of gas laws from kinetic molecular theory equation of a gases. अर्थात हम kinetic molecular theory के समीकरण से गैस के विभिन्न नियमों का derivation करेंगे। इसके अंतर्गत पहला नियम है हमारा बॉयल का नियम। बॉयल का नियम क्या होता है? बॉयल के नियम अनुसार एट कांस्टेंट टेम्परेचर, टी क्या है? कांस्टेंट है। कांस्टेंट टेम्परेचर पर पीवी रिमेन्स क्या होगा? PV remains constant. Constant temperature पर पीवी का मान भी क्या होगा? कांस्टेंट रहेगा। ये हमें kinetic molecular theory equation से प्रूव करना है कि PV remains a constant. Since we know according to kinetic molecular theory of equation PV equal to 1 by 3 M N C square. Okay, यानी पीवी बराबर क्या है? 1 upon three M N C square है। ओके, अब हम क्या करेंगे? We will multiply this equation by 2 up and down. Okay, that is 1 by 3 multiply 2 upon 2, multiply में क्या है? M N C square. Okay, अब हम इस इक्वेशन के दो पार्ट कर लेते हैं। वन बाई टू को एक जगह ले आते हैं, वन बाई टू को, और टू बाई थ्री को एक जगह ले आते हैं। तो क्या बन गया? टू अपॉन थ्री हो गया एक तो टू अपॉन थ्री हो गया। दूसरा पार्ट क्या हो गया? One by two, one upon two हो गया M N C square. Simple सी बात क्या होगी, यदि हम, हमने इस इक्वेशन को ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई किया तो हमें क्या हुआ, हमें ये प्राप्त हो गया two by three multiply one by two M N C square. जब हमने टू, टू को ऊपर नीचे से मल्टीप्लाई किया तो इस इक्वेशन के मान में कोई चेंज नहीं आया। ओके, चेंज क्यों नहीं आया? कि हमने ऐसे किया one by three multiply two by two cancel हो गया, तो आंसर वन बाई थ्री रह गया हमारा। लेकिन रिजल्ट को सिंप्लीफाई करने के लिए हमने ऊपर नीचे उसको दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमें ये समीकरण प्राप्त हो गई। अब देखिए आप, since we know that one by two M V square equal to होता है kinetic energy, One upon two M V square बराबर होता है काइनेटिक एनर्जी। ओके, अब यहाँ पर हमने क्या लिया, यहाँ पर एम एन लिया हमने। एम एन क्या है, एम एन को हम कैपिटल एन मान लें, M N equal to capital M. यहाँ पर एम क्या है, mass of the single molecule, और एन यहाँ पर क्या, total number of gaseous molecule. यदि हमको मल्टीप्लाई कर दें तो यह एम आ जाएगा total mass of the gaseous molecules. तो यहाँ पर हम क्या कर दें, इसकी जगह एम मान लें। ओके, वन बाई टू तो है ही हमारा, वन बाई टू तो है ही पहले से, और ये वन बाई टू तो है ही, वन बाई टू और ये एम है। ओके, ये सी स्क्वायर क्या है, वेलोसिटी है, यानी यहाँ वेग मान लें इसको अपन, तो one by two M C square क्या होगा, one by two M C square हो गया काइनेटिक एनर्जी हो गया। ओके, तो हमने क्या किया, इस इक्वेशन में हमने टू बाई थ्री तो पहले से है ही, टू बाई थ्री यहाँ आ गया, मल्टीप्लाई में क्या आ गया, मल्टीप्लाई से काइनेटिक एनर्जी आ गई। ओके, अब देखिए हम इसकी, इसको इक्वेशन में फर्स्ट मान लीजिए आप, क्वेश्चन नंबर क्या है, ये फर्स्ट है। अब देखिए हम क्या करेंगे, हमने पढ़ा था in postulates of a kinetic molecular theory, उससे पोस्टुलेट में क्या था कि kinetic energy is directly proportional to absolute temperature, that is kinetic theory के अनुसार गतिज ऊर्जा है वो परम तापमान के समानुपाती होती है, that is kinetic energy proportional to T होती है। या, या क्या बन जाएगा ये, काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या हो जाएगा, के टी हो जाएगा। के यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है। अब हम क्या करेंगे, इस वाले मान को, यानी हमारे पास ये समीकरण थी ना ये वाली, इसमें इक्वेशन नंबर वन है, यहाँ पर हमने गति ऊर्जा की जगह क्या रखना है, मतलब काइनेटिक एनर्जी, यहाँ क्या रखना है हमें, इसकी जगह हमें समी इस वाले मान से के टी पुटअप करना है यहाँ पर। ओके, तो क्या आ गया, ये बन गया हमारा पी वी इक्वल टू हो गया, पी पहले से था ही, P V equal to two by three है ही, और यहाँ पर क्या आ गया, के टी आ गया। तो P V equal to two by three K T, ये क्वेश्चन नंबर सेकंड हो गई। और चूंकि हम जानते हैं कि बॉयल के नियम में क्या होता है, बॉयल के नियम में temperature remains constant, that is at constant temperature, पर इक्वेशन टू को हम निम्न प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये टू बाई थ्री तो क्या है, कांस्टेंट है ही वैसे ही, के यहाँ पर कांस्टेंट हमने है ही पहले से ही, और टी हमने क्या मान लिया, बॉयल के नियम में टी को भी हमने कांस्टेंट मान लिया। इसका मतलब क्या होगा, टू बाई थ्री के टी पूरा का पूरा मान क्या हो गया, पूरा का पूरा मान एक कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, पी वी इक्वल टू क्या आ गया, कांस्टेंट आएगा। और यही हमारे बॉयल का नियम है। बॉयल का नियम क्या था, कांस्टेंट टेम्परेचर पर P V remains constant. Okay, इस प्रकार से हमने काइनेटिक molecular थ्योरी इक्वेशन के द्वारा हमने बॉयल के नियम को प्रूव कर दिया। ओके, सेकंड लॉ है हमारा चार्ल्स लॉ। चार्ल्स का लॉ क्या होता है? चार्ल्स के लॉ के अनुसार क्या है, constant pressure, pressure remains constant, ठीक है ना। कांस्टेंट प्रेशर पर volume is directly proportional to T होता है। ओके, या आप इसको मान सकते हैं वी बराबर क्या है, के टी होता है, के यहाँ पर कांस्टेंट है। तो अब हम काइनेटिक molecular थ्योरी की जो इक्वेशन है उसके द्वारा इस वाले, इस वैल्यू को हम प्रूव करेंगे, यानी चार्ल्स के नियम को हम प्रूव करेंगे। ओके, देखिए समीकरण दो थी हमारी ये वाली, ये समीकरण दो थी हमारी, पी वी इक्वल टू क्या है, two by three K T, ये इसमें काम आएगी। तो हमने क्या लिखा, according to equation second P V equal to क्या है, two by three K T. अब हमें क्या करना है, देखो ध्यान दीजिए यहाँ पे, इस पी को यहाँ से हटाकर हमें इस के के नीचे लेके आना है। क्या करना है हमें, पी को यहाँ से रिमूव करना है हमें, इसको यहाँ से हटाकर हमें के के नीचे पुटअप करना है इसको। तो क्या बनेगा, वी तो पहले से है ही, वी तो पहले से है ही यहाँ पर, ठीक है, टू बाई थ्री है ही। ओके, के के नीचे क्या लेके आना है हमें, के के नीचे हमें पी लेके आना है, प्रेशर। बात वही होगी कि चेंज, इसके मान को चेंज नहीं आएगा, और मल्टीप्लाई में क्या है यहाँ पर टी है, ठीक है। आप देखिए चार्ल्स के नियम में क्या था, चार्ल्स के नियम में टेम्परेचर क्या, प्रेशर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। आप देखिए इसमें क्या हो रहा है, टू बाई थ्री कांस्टेंट है ही, टू और थ्री दोनों क्या है, कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है ही पहले से ही, और पी भी क्या है चार्ल्स के नियम में कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या है, पूरा का पूरा मान क्या हो गया, पूरा का पूरा मान कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब क्या, इसको के मान लें, के डैश मान लो इसको आप ऐसे के डैश टी कर दें अपन। के डैश क्या है, एक पूरा कांस्टेंट है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या, वी प्रोपोर्शनल टू क्या हो गया, टी हो गया। ये चार्ल्स का नियम है। ओके, तो हमने इस काइनेटिक गैस इक्वेशन से चार्ल्स के नियम को भी प्रूव कर दिया। ओके, थर्ड हमारा है अवोगाद्रो का नियम। अवोगाद्रो का नियम क्या था, according to Avogadro law at constant temperature and pressure equal volumes of all gases have same number of molecules. अर्थात ताप एवं दाब की समान परिस्थितियों में समस्त गैसों के समान आयतन में अणु की संख्या समान होती है। यानी अवोगाद्रो के नियम में हमें कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर पर एवं समान आयतन के ऊपर हमें प्रूव करना है कि एन वन का मान क्या होता है, एन टू होता है।
यानी एक गैस में जो मॉलिक्यूल होंगे ना एन वन का मान वो दूसरे गैस के मॉलिक्यूल के बराबर होने चाहिए। ये आवोगाद्रो का नियम है। तो इसको हम क्या करेंगे, काइनेटिक molecular थ्योरी इक्वेशन है उसके द्वारा इसको प्रूव करेंगे। माना कि सपोज इक्वल वॉल्यूम वाली गैसें जिनके प्रेशर क्या है पी एवं टेम्परेचर क्या है टी है, इनके मॉलिक्यूल के जो नंबर है वो क्या है एन वन एवं एन टू है। इन मॉलिक्यूल्स की जो मास है वो क्रमशः क्या है एम वन एवं एम टू है। इन मॉलिक्यूल्स के जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटीज हैं, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी वर्ग माध्य मूल वेग क्या है C one and C two है। तो according to kinetic molecular theory equation for N one type molecule and for N two type molecule will be as follows. For N one type molecule क्या बन जाएगी P V equal to one by three M one N one C one square, equation first हो गई। For N two type molecule P V equal to one by three M two N two C two square two. अब देखिए हमने पी और वी के अंदर नंबरिंग शो नहीं की है, पी और वी हमने एक रखा है क्योंकि आवोगाद्रो के नियम में क्या है प्रेशर वॉल्यूम क्या रहते हैं हमेशा समान कांस्टेंट रहते हैं, इसलिए हमने इसको चेंज इसकी नंबरिंग को शो नहीं किया है। ओके, इसका मतलब क्या हो गया कि इस वाले इक्वेशन में पी बराबर क्या है ये है, इस वाले इक्वेशन पी बराबर क्या है ये है, तो ये दोनों मान बराबर हैं, दोनों मान क्या है बराबर हैं ये वाले, इसका मतलब क्या होगा ये मान भी क्या होंगे बराबर होंगे। ओके, तो हम क्या लिखेंगे from equation one and two, one by three M M one N one C square equal to क्या हो जाएगा one by three M two N two C two square. अब हम क्या करेंगे इस इक्वेशन को ऊपर नीचे हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको भी इसी प्रकार इसको भी हम क्या करेंगे ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, तो इसके दो पार्ट कर लेंगे अपन, एक कर देंगे टू बाई थ्री, देखो टू बाई थ्री ले दिया हमने टू बाई थ्री यहाँ पर, एक कर देंगे वन बाई टू, ये वाला वन बाई टू मल्टीप्लाई में क्या है M one N one C one square, इसको अलग कर लेंगे एक पार्ट को। सेकंड में क्या है बराबर में क्या है यहाँ भी मल्टीप्लाई किया हमने टू को ऊपर नीचे से, तो क्या बन गए ये टू बाई थ्री अलग हो गया टू बाई थ्री, और ब्रैकेट में हम ले आए इस वन को इस टू को, तो one by two M two N two C two square. यानी हमने क्या किया इस वाले पार्ट में को इस वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को दोनों को ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई करके इनको हमने अलग-अलग ग्रुप में बांट दिया, तो हमें ये समीकरण प्राप्त हो गई ये वाली। ओके, अब देखिए इसे कैंसिल हो गए, टू बाई थ्री से टू बाई थ्री कैंसिल हो गया, हो गया। अब वन, इसका मतलब क्या होगा one by two M one N one C square cancel कैसे हुआ, इसको आप इधर लेके आओगे ना तो ये क्या बन जाएगा थ्री बाई टू बन जाएगा, तो थ्री थ्री कैंसिल हो गया, टू से टू क्या हो गया कैंसिल हो गया, हो गया ना। इसका मतलब क्या, ये जो मान लिखा अपन ये वाला, इस मान को अपन one by two M one N one C one square या one by two M two N two C two, C two square के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, हो गए। अब चूंकि हमने क्या माना है अवोगाद्रो के नियम में कि टेम्परेचर भी क्या रहता है, टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, तापमान का मान ही क्या रहता है, समान रहता है। इस कारण से क्या होगा, मुख्य बात ध्यान दीजिए आप, इस कारण से पर मॉलिक्यूल, प्रत्येक अणु पर मॉलिक्यूल की एवरेज काइनेटिक एनर्जी भी क्या होगी, समान होगी। ध्यान दीजिए आप, सभी मॉलिक्यूल्स की नहीं, वन मॉलिक्यूल की, ईच मॉलिक्यूल की है ना, ईच मॉलिक्यूल की जो एवरेज काइनेटिक एनर्जी है वो क्या होगी, समान होगी। ये तो यहाँ क्या शो कर रही है, यहाँ शो कर रही है एन वन टाइप की मॉलिक्यूल काइनेटिक एनर्जी शो कर रही है, one by two M one N one C square है ना, ये एन वन टाइप के सभी मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रही है, और ये रिप्रेजेंट कर रही है एन टू टाइप के सभी मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रही है। हम यहाँ क्या मान रहे हैं, यहाँ मान रहे हैं अपन प्रति अणु पर molecule average kinetic energy, N one या एन टू मान क्या हो गया, वन हो गया। तो यानी one by two M one C one square equal to क्या हो जाएगी, one by two M two C two square. दोनों का मान क्या होगी, बराबर हो गए। इक्वेशन में कौन सी होगी, फोर हो गई। ध्यान दीजिए आप, ये बराबर कब होंगी, जब काइनेटिक, अ, टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। यानी वापस हमें जो काइनेटिक थ्योरी इक्वेशन की पोस्टुलेट है वो अप्लाई करनी है, क्योंकि पोस्टुलेट क्या है, काइनेटिक एनर्जी प्रोपोर्शनल टू क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी प्रोपोर्शनल टू होती है टेम्परेचर के। ये पढ़ चुके हैं हम। जब टेम्परेचर समान है तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, समान हो जाएगी। तो यानी one by two M one C one square to क्या हो जाएगा, one by two M two C two square. Equation number क्या आ गई, फोर आ गई। हमें दोनों में अंतर करना है, इस वाले पार्ट में, इस वाले पार्ट में। ये तो क्या है, सभी मॉलिक्यूल के रेफरेंस में है, और ये किसके रेफरेंस में है, ये केवल वन मॉलिक्यूल यानी पर मॉलिक्यूल के रेफरेंस में एवरेज काइनेटिक एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रही है। Equation number four. अब हम क्या करेंगे, इक-, हम डिवाइड करेंगे इक्वेशन तीन को चार से डिवाइड करेंगे, ठीक है ना। समीकरण तीन में चार का भाग देंगे, अगर भाग देने से क्या हो जाएगा, one by two M one N one square में भाग दिया हमने किसका, इसका one by two M one C one square cancel हो गया, one by two one by two M one M one C one square C one square में हो गया। पीछे क्या रहा, एन वन रहा, बराबर क्या है, इधर क्या है, इधर इधर यहाँ पर क्या था, one by two M two N two C two square था, डिवाइड किया हमने किससे, इससे, one by two M two C two square. Cancel क्या हो गया, वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो गया, एम टू से एम टू कैंसिल हो गया, सी टू स्क्वायर से सी टू स्क्वायर कैंसिल हो गया, ठीक है ना। तो पीछे क्या रहा हमारे पास है, पीछे हमारे पास रहा ये, एन वन बराबर एन टू रह गया। ओके, यही आवोगाद्रो का नियम है, यानी कांस्टेंट प्रेशर और टेम्परेचर पर सभी गैसेस के जो इक्वल वॉल्यूम्स है उनमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, समान होते हैं। तो इस प्रकार से हमने काइनेटिक molecular theory equation से आवोगाद्रो के नियम को भी प्रूव कर दिया। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि kinetic molecular theory of equation है, जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन ने गैस लॉज को, गैस के नियम को एक थ्योरेटिकल बेस, सिद्धांतिक आधार प्रदान किया है। Okay, thank you.